तो हाई फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Gtech pro hindi में। तो रिसेंटली जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि flipkart का बिग बिलियन डे सेल और अमेजोन का ग्रेट इंडियन डे सेल जो है ख़त्म हुआ है और इसमें जो है हमको भारी डिस्काउंट जो है देखने को मिला है। लेकिन इस सेल के दौरान बहुत सारे लोगों को जो है स्कैम हुआ है उनके साथ और बहुत सारे लोगों के साथ फ्रॉड भी हुआ है। बहुत ही बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं, उनके साथ फ्रॉड हुआ है। मेरे साथ भी कुछ स्कैम जैसा हुआ है, मैं आपको बताता हूँ एक्चुअली में क्या हुआ है। सब कुछ प्रूफ और फ़ोटोज़ के साथ ही मैं दिखाऊँगा। मैं कुछ हवा में मतलब जो ऐसे ही बोल देते हैं ना, वैसा नहीं बोलूँगा। सब कुछ जो है डिटेल्स आपको बोलूँगा और दिखाऊँगा भी। ये वीडियो मेरा बनाने का एक ही मकसद है कि ताकि आप लोग सब सतर्क हो सकें। तो जैसे कि आप सब लोग देख रहे हैं, मैंने पोको एम टू प्रो जो है मेरे हाथ में अभी है और ये पोको एम टू प्रो मैंने जो है flipkart के बिग बिलियन डे सेल पे जो है अच्छे डिस्काउंट पे जो है ख़रीद लिया था। लेकिन ख़रीदने ख़रीदने के बाद मेरे को 22 अक्टूबर को ये डिलीवर हुआ और मैंने बॉक्स को ओपन किया। मैंने सोचा था, मैं जैसे एक्सपेक्ट कर रहा था कि अच्छा डिवाइस आएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन वैसा नहीं था। ठीक है, तो मैं डिवाइस को ओपन करने के बाद कुछ मिनट इसको चलाया, लेकिन मैं उसका बैक बैक पैनल या ऐसे कुछ मतलब डिटेल से नहीं देखा था। तो कुछ मिनट बाद मैं बैक पैनल को चेक करता हूँ कि क्या इशू है क्या नहीं, और मेरे को इसमें बहुत सारे मल्टीपल जो है मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट जो है देखने को मिलते हैं। तो जो भी मैं आपको रिप्रेजेंट अभी करूँगा सब कुछ फ़ोटोज़ और इमेज के साथ ही रिप्रेजेंट करूँगा, ताकि आप सब मतलब आप सबको पता चले एक्चुअली एक्चुअल में ये सेल्स पे क्या होता है क्या नहीं, सब कुछ रियलिटी में बताऊँगा। ठीक है, तो मैं जब मैं जब देखा कि ऐसे मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट जो है, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, एक फ़ोटो में दिखा रहा हूँ, उसका बैक पैनल ग्लास का जो होता है और उसके प्लास्टिक के फ्रेम के बीच में आप देख सकते हैं बहुत सारा डस्ट फंसा हुआ है। ये डस्ट इसलिए फंसा हुआ है क्योंकि उसमें गैप है और उसमें ग्लू भी दिख रहा है, आप देख सकते हैं। तो ऐसा ये तो जो जो है ये बहुत ही चीप मेरे को लगा, ऐसा नहीं होना चाहिए था। आप लोग अभी तो अभी मेरे को क्वेश्चन करोगे कि ये तो पोको जो है डिवाइस को मैन्युफैक्चर करती है, वो कंपनी है, उसको ब्लेम करना चाहिए, आप flipkart को क्यों ब्लेम कर रहे हो। ये चीज़ जो है मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, पोको इसको मैन्युफैक्चर करती है, लेकिन जो सेलर है वो flipkart का है। और ये सेलर जो है क्या करते हैं ना, जो ओल्ड स्टॉक्स होता है, जो रिटर्नड स्टॉक्स होता है, ठीक है, मतलब मान लीजिए मेरे को ख़राब मिला, अभी मैं इसको रिटर्न कर दिया, वो क्या उसको एज ए रिफर्बिश्ड बेचती है? नहीं, वो मतलब उसमें स्कैम होता है। ठीक है, बहुत सारे ऐसा ऐसा प्रोडक्ट जो है बहुत लोगों को मिला है जो कि प्री यूज्ड मॉडल होता है, उसको नया बता, बता के जो है सेल किया गया है, ऐसा होता है, ये फैक्ट है। ठीक है, तो ऐसा होता है, ये स्कैम जो है किया गया है flipkart के सेलर के द्वारा, आई थिंक सो. ठीक है, और मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट जो है ऐसा उनका क्वालिटी चेक अगर होता है, जैसे कि आप देख सकते हैं इस पर जो है पेंट पेंट जो है आप देख सकते हैं, प्लास्टिक फ्रेम जो है कैमरा लेंस के साथ, उसमें पे, पेंट जो है उखड़ा हुआ है। मतलब जो पेंट होता है ना, कलर जो है थोड़ा फेडअप है, ठीक है। तो ऐसा तो मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट नहीं होना चाहिए, अगर प्री यूज्ड होगा तभी ऐसा जो है मार्क हमको देखने को मिला मिलेगा। जैसे कि आप फ्रेम में देख सकते हैं थोड़ा जो है आ, मार्क जो है बन गया है। आ, तो डिटेल से मैं इतना नहीं जाऊंगा क्यों क्योंकि अभी तक जितना फ़ोटोज़ मैं दिखाऊँ दिखाया हूँ आप लोगों को, तो आप लोग अभी से जान चुके होंगे कि क्या हुआ होगा क्या नहीं। मतलब मेरे को तो हंड्रेड परसेंट लगता है ये एक प्री यूज्ड मॉडल है। जब भी मैं पोको के साथ कांटेक्ट किया, मैं उनको बोला कि मैं इसका एक्टिवेशन डेट जानना चाहता हूँ ताकि मैं कंफर्म हो सकूँ कि ये प्री यूज्ड मतलब मेरे पहले जो है ये यूज़ हुआ है कि नहीं, और उन्होंने मेरे को बताने के लिए मना कर दिया। मेरे को बोला कि हम लोग एक्टिवेशन डेट के बारे में नहीं बता सकते हैं कुछ। तो मैंने सोचा कि क्या करूं क्या नहीं। अगर आप मेरे को सिंपल सा एक मतलब सोल्यूशन बोले, आप लोग बोलेंगे कि इसको रिप्लेसमेंट कर दे, क्या है इसमें, तो लेकिन मैं नहीं कर पाऊँगा, क्योंकि अगर मैं रिप्लेसमेंट करता हूँ इसको तो हो सके इससे भी बड़ा इशू जो है रिप्लेसमेंट प्रोडक्ट में मेरे को देखने को मिले। इसका कोई गारंटी नहीं है कि मेरे को जो प्रोडक्ट आएगा सामने से वो अच्छा ही आएगा। तो ठीक है, ये तो मेरा बात अभी ख़त्म हो गया, लेकिन कुछ बड़े यूट्यूबर्स हैं, जैसे आप देख सकते हैं, मैं उनका स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ, टेकी पाठशाला, ये बहुत बड़े यूट्यूबर है और मैं उनको बहुत सालों से फॉलो कर रहा हूँ, लेकिन उनको जो प्रोडक्ट मिला है उनके साथ भी फ्रॉड हुआ है, एक्चुअली स्कैम जैसा हुआ है। <clears throat> उनको जो अमेज़ोन के साथ अमेज़ोन से जो सेल चल रहा था उसमें जो प्रोडक्ट मिला है वो एक आईफोन 11 बाय किए हैं, और आप देख सकते हैं छोटा सा जो है मार्क जो है बना हुआ है आ, उनके आईफोन पे। तो मैं उनका वीडियो पूरा देखा, मैं समझने की कोशिश किया कि क्या हुआ है क्या नहीं। तो उन्होंने बोला कि जब उन्होंने बॉक्स ओपन किया था तभी से जो है ये मार्क देखने को मिल रहा था। मतलब वो जो है वो उनका कहना जो है ये जो है प्री यूज्ड मॉडल है या फिर रिफर्बिश्ड मॉडल जो है आप बोल सकते हैं, वैसा कुछ है, ठीक है। मेरा भी वही दावा है, ठीक है। तो ये बात इधर ही ख़त्म नहीं होता है, <laughs> एक्चुअली बहुत सारे लोगों के साथ स्कैम हुआ है, फ्रॉड हुआ है एक्चुअली। और एक बड़े यूट्यूबर है जो ही जो कि उनका गेमिंग चैनल है, एक्चुअली उनका गेमिंग चैनल जो है आ, मैं उनका स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ। एक्चुअली प्रोनाउंसिएशन अगर गलती हो जाए मेरे से तो माफ़ कर देना। रैफ जो है उनका एक चैनल है जो गेमिंग चैनल है, उन्होंने एक आईफोन बाय किया बाय किया था फोर्टी एट थाउजेंड, लगभग फोर्टी एट थाउजेंड में। और फोर्टी एट थाउजेंड जो है हमारे लिए बहुत ज़्यादा ही होता है, मतलब हम लोग तो अमीर लोग नहीं है, हम मिडिल क्लास से है, तो फोर्टी एट थाउजेंड बहुत ज़्यादा होता है। तो उनको ये फ़ोन मिला जिसकी आप देख सकते हैं, उन्होंने अनबॉक्स किया था, मैं उनका वीडियो भी देखा फुल, और इनको एक डमी फ़ोन जो है मिला, जिसकी मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखाया प्रीवियसली, उनको एक डमी फ़ोन मिला। तो अगर आप सोचते हैं कि ऑनलाइन ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म जो है सेल के दौरान फ्रॉड नहीं करती है, एक्चुअली इनका सेल के दौरान फ्रॉड या स्कैम जो है पीक पे होता है, ठीक है। तो सेल जब चल रहा है थोड़ा सा आप सतर्क रहिए, मतलब पहले कुछ प्रोडक्ट अगर आप बाय कर रहे हैं तो पहले उसका कस्टमर रिव्यू जो है देख ले सेल के दौरान क्या है क्या नहीं, उसके बाद बाय कीजिए। I know video थोड़ा बड़ा हो रहा है, लेकिन एट the and मैं इतना ही बोलना चाहूँगा, आपको सतर्क रहना है।
तो ऐसी कोई डरने की बात नहीं है। अगर आप सोच रहे हैं कि मैं ऑनलाइन पे बाय करूँ या नहीं, बिल्कुल आप बाय कर सकते हैं, ट्रस्ट कर सकते हैं flipkart और अमेज़ोन पे। लेकिन अमेज़ोन पे मैं अमेज़ोन का ट्रैक रिकॉर्ड देखा, कुछ ज़्यादा ही फ्रॉड हो रहा है उन पे। मतलब देखिए, ये गलती किसका होता है, मैं मेरे को सिर्फ दो चीज़ें जो है अभी तक मालूम पड़ा है, मैंने देखा है, जो मैंने जो एक्सपीरियंस किया है। आइदर जो जो डमी फ़ोन आपको मिलता है या फिर ब्रिक मिलता है कभी-कभी, वो जो इसलिए होता है क्योंकि जो डिलीवरी मैन होता है या डिलीवरी बॉय होता है, वो अंदर से मतलब जब पैकेज आपको डिलीवर करने से मतलब करने के लिए आपके घर पे आता है, उससे पहले वो जो है फ़ोन निकाल के वैसा मतलब कुछ झोल झमाल करके दे देता है, ठीक है। आ, ऐसा हो सकता है। या फिर सेलर जो है, ठीक है, जो सेलर सेंड कर रहा है वो जो है वैसा कुछ फ्रॉड जो है कर सकता है। तो ये दो रीज़न होता है मेनली। तो हमको कुछ कंपनी को अगर ब्लेम करें तो अच्छा नहीं होता है, लेकिन फिर भी कंपनी को इसका रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहिए और रिफंड जो है प्रोवाइड करना चाहिए एक्चुअली। तो फिर से आपको मैं इतना ही बोलना चाहूँगा, जब आप पैकेज रिसीव कर रहे हैं, डरने की कोई बात नहीं, आप ऑनलाइन पे बाय कर सकते हैं, लेकिन जब आप पैकेज रिसीव कर रहे हैं थोड़ा सा देख लीजिए कि मतलब पैकेज का सील जो है सही हो, सील ब्रेक ना हो, और जो आउटर पैकेजिंग है वो प्रॉपर हो, मत-, मतलब उस पर वेयर एंड टीयर ना हो, ठीक है, ताकि आप, आपको पता चल सके कि अंदर का पैकेट जो है डैमेज नहीं हुआ होगा। और दूसरी चीज़, आपको जब आप अनबॉक्स कर रहे हैं एक पैकेट को, पहले से ही उसका वीडियो बना के रखिएगा एज ए प्रूफ, ताकि आपके साथ फ्रॉड भी होता है तो आप कंज्यूमर कोर्ट में उसी वीडियो को एज ए प्रूफ रिप्रेजेंट कर सको। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video.